Hi friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी ये जो घर में हमारे टिन काफ़ी राशन का जो मटेरियल होता है ग्रॉसरी का या फिर पेंट के जो डिब्बे होते हैं, इस तरह से काफ़ी हमारे घर में मिल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए इनको मैंने ग्रे कलर में पेंट किया हुआ है और इस तरह से मैंने इसका एक HangingPlanter जो है अपनी गार्डन के लिए बनाना है। तो इसको मैंने नायलॉन की रस्सी से इस तरह से हैंग करने के लिए इसको लगाया हुआ है। तो यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से मैंने इसमें होल किए हुए हैं। एक नेल है मेरे पास, ये हार्डवेयर की शॉप से मिल जाती है। और इस तरह से इसमें मैंने फाइव जो है होल कर लिए हैं। और हैंग करने के लिए यहाँ पे साइड्स में इसके मैं दो होल जो है कर लूँगी बिल्कुल अपोजिट साइड पे। तो इस तरह से ये बिल्कुल इजीली इस पे होल हो जाते हैं। देखने में तो ये बहुत ही मुश्किल लगता है, लेकिन अगर आप नेल और एक हैमर की हेल्प से इसमें होल करो तो इजीली हो जाते हैं। तो इस तरह से देखिए मैं इसमें मैंने छः इसके थ्रेड लिए हैं और इस तरह से इसमें मैं इसको इंसर्ट करके इसमें एक नॉट लगा के इसको हैंग करने के लिए बना लूँगी। मैं इसमें जूट की रस्सी भी इस्तेमाल कर सकती थी, लेकिन जूट की रस्सी एक तो डिकम्पोज्ड होकर जल्दी टूट जाती है और दूसरा जो गिलहरी होती है वो घोंसला बनाने के लिए उसको यूज़ करने के लिए वो उतार कर ले जाती है, जिससे प्लांट जो है टूट जाता है, कई बार ख़राब हो जाता है। तो इस तरह से मैं नायलॉन की रस्सी जो है अब यूज़ करती हूँ। नायलॉन की रस्सी बहुत कलर में मार्केट पर मिल जाती है। ये भी मैं हार्डवेयर की शॉप से लाई थी। तो इस तरह से देखिए इस, इसको मैंने यहाँ से नॉट लगानी लेनी है इक्वल करके। मिट्टी मैं इसमें ले रही हूँ बहुत ही हल्की, क्योंकि मैंने इसको हैंग करना है। तो इसमें मोस्टली कोकोपीट है और बाकी मैंने थोड़ी सी गोबर खाद ली है। और इसमें सिंपल जो मिट्टी होती है, मैंने एक <clears throat> जो एरिया है अपना मिट्टी का, उसमें मैंने हमेशा किचन की जो रोज़ की निकलती है, जो भी छिलका वगैरह है, वो सब मैं उसमें डाल देती हूँ। इस तरह से मिट्टी मेरी भुरभुरी और बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है। और ये मेरे पास एक स्वीट पोटैटो वाइन की वैरायटी है, तो ये मैं कटिंग लाई थी अपनी मम्मी के घर से और अभी मैं इसमें इसको लगा दूँगी। इसकी बहुत ही खूबसूरत सी पिंक कलर की जो है लीव्स निकलती हैं।
और सेकंड जो पॉट है उसमें मैं लगा लूँगी सदाबहार का ये देसी वैरायटी विनका का प्लांट, क्योंकि ये अपने आप ही उगाया था तो मेरी जो नाइन ओ क्लॉक की प्लांट्स है उसको ये उसकी रूट्स जो है डिस्टर्ब कर सकती हैं तो इसको मैं इसीलिए अलग कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं मिट्टी और ऐड करके इसको लगा लूँगी। विनका का प्लांट बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है और इसको किसी भी तरह की कोई केयर की ज़रूरत नहीं होती है, बस आप इसकी टिप्स से थोड़ा सा इसको पिंच कर दीजिए तो ये अपने आप घना होता रहता है और ढेर सारे फूल हमें देता है। तो इस तरह से मैं इसको लगा दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैं जो स्वीट पोटैटो वाइन है उसके साथ थोड़ी सी जगह खाली है, तो जो पिंक और वाइट की वेरीगेटेड मेरे पास नाइन ओ क्लॉक है वो इसकी कटिंग मैं थोड़ी सी यहाँ पर लगा दूँगी, जो कि ग्रो होने के बाद बहुत अच्छी लगेगी। देखिए इस कलर का फूल आएगा और बहुत ही खूबसूरत लगता है और ग्रे के साथ इसका जो कंट्रास्ट है वो भी बहुत अच्छा जा रहा है। तो इस तरह से मेरे जो दोनों प्लांटर है तैयार हो गए हैं। तो अभी इसको हैंग करते हैं, मैं आपको ले चलती हूँ अपने घर की बैक साइड पे एक मेरा वेंटिलेशन के लिए एरिया है Balcony टाइप का। तो यहाँ पर मेरे तीन पॉट हमेशा रखे रहते हैं और ये मैंने जाली जो है अभी लगवाई है, तो इस पर मैं ये जो हुक्स की हेल्प से इनको हैंग कर दूँगी। ये ईज़िली मार्केट में मिल जाती हैं दस दस रुपये में। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको हैंग कर दिया है। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।